Spoken English Lessons में आपका स्वागत है Translate भाशांतर करना The Sentences into English हम लोग कभी-कभी बाहर घूमने जाते हैं We sometimes go for a walk to the garden तुम कभी ever cricket खेलते हो Do you ever play cricket? तुम तुम्हारी पाच्छाला में संस्क्रिट नहीं सीखते हो Don't you learn Sanskrit at school? Lata उसके पिता को हर रविवार को इंग्लेंड कागर्स लिखती है Lata writes a letter to her father in England every Sunday यह महिला बहुत ही अच्छी Well, तरह से कपड़े धोती है This woman washes clothes very well तुम इस चद्र में क्या देखते हो What do you see in this picture? तुम तुम्हारी किताबे कहां रखते हो Where do you put your books? तुम सुभे को कब उठते हो? When do you get up in the morning? तुम सुभे इतना जल्दी क्यों उठते हो? Why do you get up so early in the morning? तुम्हें कौन इंग्लिश सिखाता है? Who teaches you English? Telling time समय दर्शानी के लिए एक बजा है It is 1 o'clock छे बजे है It is 6 o'clock वह ग्यार बजे स्कून जाता है He goes to school at 11 o'clock वह पाच बजे घर आता है He comes home at 5 o'clock कितने बजे है? What time it is? What's the time? देर बजे At half past 1 धाई बजे At half past 2 साठे तीम बजे At half past 3 साठे नौ बजे At half past 9 साठे बजे है It is a quarter past 1 साठे दो बजे है It is a quarter past 2 साठे तीम बजे है It is a quarter past 3 वह सवा चार बजे घर आता है He comes home at a quarter past 4 वह सवा ग्यारा बजे College जाता है He goes to college at a quarter past 11 तुम सवा बारा बजे क्या करते हो What do you do at a quarter past 12 पॉनी एक बजे At a quarter to 1 पॉनी दो बजे At a quarter to 2 पॉनी तीन बजे At a quarter to 3 पॉनी नौ बजे At a quarter to 9 वह पॉनी साथ बजे घर आता है He comes home at a quarter to 7 वह पॉनी ग्यारा बजे College आता है He goes to college at a quarter to 11 तुम पॉनी आठ बजे क्या करते हो What do you do at a quarter to 8 वह कभी पॉनी दस बजे से पहले कार्यले में नहीं जाता He never goes to office Before a quarter to 10 अभी तक हमने पा, आधा, पॉना और पूरे घंटे के शब्दों को सीखे तो अब मिनित वाले समय को देखे 12 और पाच हुए है It is 5 past 12 12 और बीस हुए है It is 20 past 12 साड़े बारा बजे के बाग एक में किटनी मिनिट कम है उसे इस तरह से कहा जाता है एक में 25 कम है It is 25 to 1 एक और दो के बीच के अलग-अलग समय निनितकार से दर्शाए जाते है एक पाच It is 5 past 1 एक पंद्रा It is a quarter past 1 एक बीस It is 20 past 1 एक तीस It is half past 1 एक पैपीस It is 25 to 2 एक पैपालिस It is a quarter to 2 दो It is 2 o'clock संग्शिप्त में कई बाद It is 5 110, 115, 130 ऐसे धी कहा जाता है खास करके ट्रेन का समय दर्शाने के लिए It is the 630 ट्रेन वह छे तीस की गाड़ी है He leaves home at 745 वह साथ पैपालिस को भर से निकलता है इस टिचोरियल को देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं अगने लेसन में झाल